Hello friends, welcome to my channel. Twelfth class की accountancy में फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करेंगे Partnership Accounting से। Partnership Accounting इसलिए क्योंकि इसको स्टार्ट करने के हमारे पास दो रीजंस हैं। फर्स्ट रीज़न है कि जो पोल हमने पोस्ट किया था अपने चैनल पर, उसके अकॉर्डिंग जो रिजल्ट आया था तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने यही कहा था कि हमें Accounting for Partnership सबसे पहले स्टार्ट करनी है। और सेकंड रीज़न क्या है कि ये यूनिट जो है वो मैक्सिमम मार्क्स कैरी करती है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें वो सारे चैप्टर्स कवर कर लेने चाहिए जिसमें हमें मैक्सिमम मार्क्स कवर हो सकते हैं। सो, इसके बाद हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि हमारी accountancy का वर्क जो है वो कैसे कंप्लीट होगा। तो इसको कंप्लीट करने के लिए सिंपल सॉल्यूशन है, four to five videos in a week आपको रेगुलरली प्रोवाइड की जाएंगी। कोई फिक्स्ड टाइमिंग नहीं है, कोई फिक्स्ड डे नहीं है, बस इतना क्लियर है कि वन वीक में आपको फोर से फाइव वीडियोस मिल जाएंगी। ये फोर टू फाइव वीडियोस की ड्यूरेशन होगी टेन से फिफ्टीन मिनट्स। सो ज़्यादा टाइम नहीं है, सिर्फ टेन से फिफ्टीन मिनट्स, छोटी सी वीडियो है। हर उस वीडियो में एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट कवर किया जाएगा। अगर वो कॉन्सेप्ट थ्योरेटिकल है तो उसकी थ्योरी आपको एक्सप्लेन की जाएगी, और अगर वो प्रैक्टिकल है तो उसके क्वेश्चंस भी आपको करवाए जाएंगे। सो टेन टू फिफ्टीन मिनट्स छोटी वीडियो है, एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट, उसकी थ्योरी और उसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस डिस्कस किए जाएंगे। आपको करना सिर्फ इतना है, रेगुलर बेसिस पर ये टेन से फिफ्टीन मिनट्स की वीडियो वॉच करनी है। वॉच करने के बाद आपको उसको अंडरस्टैंड करना है। अंडरस्टैंड करने के बाद आपको एक सेपरेट accountancy की कॉपी प्रिपेयर करनी है जो कि आपके लिए नोट्स के जैसे वर्क करेगी। जब भी आपको ज़रूरत होगी आप वो कॉपी रेफर करेंगे, क्योंकि उसमें हर एक कॉन्सेप्ट कवर कर लिए गए हैं, थ्योरी भी आ चुकी है और हर कॉन्सेप्ट का प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी कवर हो चुका है। सो जितने भी क्वेश्चंस हैं फिफ्टी से सिक्सटी, वो सारे तो हम नहीं कवर करेंगे, लेकिन हर एक क्वेश्चन का एक कॉन्सेप्ट होता है, वो सारे कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। सो कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो चुका है तो कोई भी क्वेश्चन आप अपने आप सॉल्व कर सकते हैं। और अगर फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम आएगी तो जो कॉपी आपने प्रिपेयर की है उसमें आपने सारे कॉन्सेप्ट्स लिखे हुए हैं, आप उसको रेफर कर सकते हैं। सो ये हमारा प्रोसीजर है, इससे हमारी फुल accountancy जो है वो प्रिपेयर हो जाएगी। सो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम Partnership Accounting को कवर करते हैं। इसमें जितने भी चैप्टर्स आएंगे वो सारे हम कवर करेंगे।
सो ये हमारे पास Partnership Accounting का first chapter accounting for partnership firm fundamentals. सबसे पहले हमें अपना थ्योरी बेस क्लियर करना होगा ताकि फ्यूचर में जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करें तो कोई भी कंफ्यूजन ना आए। अब जिन स्टूडेंट्स ने accounting for Non Profit Organisation या फिर Company Accounts के लिए वोट किया था उनको भी हम अपसेट नहीं करेंगे। डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक्स प्रोवाइड किए गए हैं एनपीओ के लिए और Company Accounts के लिए। एनपीओ के टोटल 4 पार्ट्स हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं फुल चैप्टर क्लियर करने के लिए, और Company Accounts के भी 10 से 11 पार्ट्स गिवन हैं जिसके द्वारा आप अपना बेस क्लियर कर सकते हैं। सो Partnership Accounting में सबसे पहले हमें Partnership का मीनिंग क्लियर होना चाहिए। Partnership का थ्योरी बेस आप प्लस वन की Business Studies में रीड कर चुके हैं। Partnership क्या है? Partnership एक बिजनेस है जिसमें दो या दो से ज़्यादा पर्सन एक साथ आते हैं, ज्वाइन करते हैं बिजनेस को ऑन अ कंट्रैक्चुअल बेसिस। इसको अंडरस्टैंड करते हैं। Partnership क्या है? एक बिजनेस की टाइप है जिसमें दो पर्सन्स, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, दो पर्सन्स ज्वाइन करते हैं बिजनेस को on a contractual basis. Contractual basis का मतलब है कि Partnership में एक एग्रीमेंट, एक कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है पार्टनर्स के बीच में ताकि फ्यूचर के डिस्प्यूट्स अराइज ना हो। सो Partnership एक ऐसा बिजनेस है जिसमें दो या दो से ज़्यादा पर्सन्स बिजनेस को ज्वाइन करते हैं कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस के ऊपर, जिसमें सारी terms and condition already mention की जाती हैं। किस पार्टनर को कितना प्रॉफिट मिलेगा, किस पार्टनर को कितनी कैपिटल कंट्रीब्यूट करनी है, किस पार्टनर के पास कितनी अथॉरिटीज, ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। सो Partnership एक बिजनेस है जिसमें दो पर्सन्स ज्वाइन करते हैं कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस के ऊपर प्रॉफिट शेयर करने के लिए और अपने गोल्स को अचीव करने के लिए। इनका मेन ऑब्जेक्टिव जो होता है वो क्या है? अपने गोल्स को अचीव करना। So partnership is a type of business in which two और more than two persons came together to carry out the business for common goals. इसमें क्या होता है? Partnership एक बिजनेस की टाइप है, जैसे कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है, ज्वाइंट वेंचर है, कंपनी है, जो कि आपने प्लस वन में रीड किया था। वैसे ही Partnership भी आपने रीड किया था। Partnership भी एक टाइप ऑफ बिजनेस है। इसमें होता क्या है, दो या दो से ज़्यादा पर्सन्स टुगेदर ज्वाइन करते हैं बिजनेस एक्टिविटीज़ को कैरी आउट करने के लिए फॉर कॉमन ऑब्जेक्टिव्स, और उनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है? कॉमन।
सो ये था हमारे पास Partnership का मीनिंग। इसको और डिटेल में अंडरस्टैंड करने के लिए हमें इसके फीचर्स, कैरेक्टर्स और नेचर्स को अंडरस्टैंड करना होगा। Features, characters and natures one and the same thing होती है, कंफ्यूज नहीं होना। अगर एग्जाम में कुछ भी पूछा जाता है तो वो एक ही चीज़ है। कैरेक्टर्स का मतलब होता है किसी भी चीज़ की क्वालिटीज़। सो अब हमें Partnership बिजनेस की क्वालिटीज़ डिफाइन करनी है कि Partnership में क्या-क्या क्वालिटीज़ हैं, इसमें क्या-क्या होता है। फर्स्ट हमारे पास है एग्जिस्टेंस ऑफ एग्रीमेंट, जो कि अभी हमने डिस्कस किया कि Partnership एक ऐसा, ऐसा बिजनेस है जिसमें दो पार्टनर्स या दो से ज़्यादा पर्सन्स ज्वाइन करते हैं, लेकिन उसमें कॉन्ट्रैक्ट होता है, एग्रीमेंट होता है। सो फर्स्ट नेचर ही इसका ये है कि Partnership के बिजनेस में एग्रीमेंट होना ज़रूरी है। Partnership में जो एग्रीमेंट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, Partnership डीड। सो पार्टनर्स के बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए जिसमें सारी टर्म्स एंड कंडीशन स्पेसिफाई कर दी जाती हैं, किसको सैलरी मिलेगी, किसको कितना प्रॉफिट मिलेगा, कौन पार्टनर कितनी कैपिटल कंट्रीब्यूट करेगा। सो ये एग्रीमेंट होना ज़रूरी है। एग्रीमेंट जो है वो ओरल भी हो सकता है और रिटन भी हो सकता है, लेकिन कौन सा प्रेफरेबल होना चाहिए, रिटन एग्रीमेंट, क्योंकि अगर ओरल एग्रीमेंट करोगे तो इसका कोई भी प्रूफ आपके पास नहीं होगा, इसलिए रिटन एग्रीमेंट ही प्रेफर किया जाता है। सो ये फर्स्ट करेक्टर है Partnership का कि Partnership में पार्टनर्स के बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए। किसके रिगार्डिंग एग्रीमेंट होना चाहिए, जिसके रिगार्डिंग उनको ज़रूरत लगती है, सैलरी के रिगार्डिंग, कमीशन के रिगार्डिंग, प्रॉफिट शेयरिंग के रिगार्डिंग, सभी तरह के एग्रीमेंट्स डिफाइन किए जा सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है existence of legal business. It means partnership में बिजनेस होना चाहिए, ये तो कंपलसरी है, बिना बिजनेस के कोई भी Partnership नहीं कर सकता। लेकिन वो बिजनेस कौन सा होना चाहिए, लीगल। लीगल का मतलब है ऐसा बिजनेस जो कि कोर्ट की आईज में लॉफुल है, ऐसा बिजनेस जो आप कंटिन्यू कर सकते हैं विदाउट इंटरप्शन। सो बिजनेस होना चाहिए, लेकिन वो लीगल बिजनेस भी होना चाहिए। सो ऐसे ही थर्ड करेक्टर हमारे पास है sharing of profit. Sharing of profit का मतलब है कि Partnership में प्रॉफिट को कैसे शेयर करना है, इसके रिगार्डिंग भी एग्रीमेंट होना चाहिए। अब अगर एक पर्सन है, sole proprietorship type of business है, तो उसमें तो सारा का सारा प्रॉफिट एक ही पर्सन का होता है, लेकिन अगर Partnership में थ्री पार्टनर्स हैं तो इन तीनों के बीच में प्रॉफिट कैसे डिवाइड किया जाएगा वो भी हमें डिसाइड करना होगा। सो Partnership एक ऐसा बिजनेस है जिसमें प्रॉफिट शेयर किया जाता है और प्रॉफिट कैसे शेयर करना है ये एग्रीमेंट में ही मेंशन होता है।
सो, ये जो करेक्टर्स आपको डिफाइन किए जा रहे हैं इसको साथ-साथ प्रिपेयर करते जाइए, या फिर फर्स्ट ऑफ ऑल अपने सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए, बाद में इसके नोट्स प्रिपेयर कीजिए। आपको नोट्स अपनी लैंग्वेज में प्रिपेयर करने हैं क्योंकि फ्यूचर में आपने अपने नोट्स खुद रीड करने हैं। नेक्स्ट करेक्टर हमारे पास है एजेंसी रिलेशनशिप। एजेंसी रिलेशनशिप का मतलब है कि Partnership बिजनेस में प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशन एग्जिस्ट करते हैं। प्रिंसिपल और एजेंट का यहाँ पर मतलब है कि जितने भी पार्टनर्स हैं वो सारे के सारे प्रिंसिपल भी हैं और वो एजेंट भी हैं। सारे के सारे पार्टनर्स प्रिंसिपल्स कैसे हैं? अब क्योंकि सारे के सारे पार्टनर्स ओनर्स हैं, सबने कैपिटल कंट्रीब्यूट किए, इसलिए सभी उस बिजनेस के ओनर्स कहलाएंगे, प्रिंसिपल्स कहलाएंगे। लेकिन वो एजेंट भी हैं क्योंकि वो एक दूसरे के बिहाफ पर वर्क भी करते हैं। Partnership में एक लाइन यहाँ पर मेंशन की गई है, business can be carried by all, मतलब बिजनेस जो है वो सभी पार्टनर्स मिलकर चला सकते हैं। अब क्योंकि सभी पार्टनर्स मिलकर बिजनेस चलाते हैं इसलिए सारे के सारे पार्टनर्स प्रिंसिपल्स हैं। लेकिन साथ में ये भी मेंशन किया गया है और any of the partner acting by all. ज़रूरी नहीं है कि सभी पार्टनर्स वर्क करें, कुछ ऐसे पार्टनर्स भी होते हैं जो बिजनेस में वर्क नहीं करते, सिर्फ कैपिटल कंट्रीब्यूट करते हैं, और जो दूसरे पर्सन्स होते हैं वो उनके बिहाफ पर वर्क कर रहे होते हैं। It means कि अगर Partnership में सपोज थ्री पार्टनर्स हैं, ए बी एंड सी, हो सकता है ए और बी दोनों ही पार्टनर्स तो हैं लेकिन वो वर्क नहीं कर रहे, सिर्फ सी वर्क कर रहा है ए और बी के बिहाफ पर। It means जो सी है वो ओनर है इसलिए प्रिंसिपल भी कहलाएगा, लेकिन वो एजेंट भी है क्योंकि सी जो है वो ए और बी के बिहाफ पर वर्क कर रहा है, ए और बी के लिए वर्क कर रहा है। सो it means जो पार्टनर्स हैं वो ओनर्स भी हैं और एजेंट्स भी हैं। नेक्स्ट हमारे पास है मेंबरशिप। अब Partnership में मिनिमम मेंबर्स हमारे पास कितने होने चाहिए? टू, क्योंकि एक मेंबर अगर ज्वाइन करता है तो वो Partnership बिजनेस नहीं होता, सोल प्रोप्राइटर होता है। Partnership में मिनिमम दो मेंबर्स होने चाहिए बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। मैक्सिमम मेंबर्स की कोई यहाँ पर लिमिट डिसाइड नहीं की गई है, लेकिन फिर भी ये कहा जाता है कि अगर आपका ऑर्डिनरी बिजनेस है, मतलब नॉर्मल बिजनेस है, कोई स्पेसिफिक बिजनेस नहीं है, तो उस केस में मैक्सिमम मेंबर्स आप ट्वेंटी ज्वाइन करवा सकते हो। लेकिन अगर आपका business banking type of business है तो उस केस में आपके मैक्सिमम मेंबर्स टेन होने चाहिए। अगर ट्वेंटी से एक्सीड करते हैं तो आपका बिजनेस Partnership की कैटेगरी में नहीं आएगा। और अगर आपका बैंकिंग टाइप ऑफ बिजनेस है और उसमें मेंबर्स टेन से एक्सीड कर जाते हैं, ग्यारह मेंबर्स हो जाते हैं, तो आपको Partnership बिजनेस में से हटा दिया जाएगा।
सो सिंपल है, मिनिमम मेंबर्स 2 होने चाहिए, मैक्सिमम मेंबर्स की वैसे कोई लिमिट नहीं है, लेकिन नॉर्मल बिजनेस में 20 डिसाइड की गई है और बैंकिंग बिजनेस में 10 मेंबर्स की लिमिट डिसाइड की गई। नेक्स्ट हमारे पास है नेचर्स ऑफ लायबिलिटी। अब सोल प्रोप्राइटर में आपने स्टडी किया था कि जब तक वो फुल फ्लेज पेमेंट नहीं कर देता तब तक वो लायबल होता है। So it means unlimited liability. Same case partnership में भी है। Partnership में पार्टनर्स की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। सो Partnership में पार्टनर्स की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है, मींस जब तक वो फुल फ्लेज पेमेंट नहीं कर देते तब तक उनको लायबल ठहराया जाता है। सपोज अगर बिजनेस के पास 10 लाख ही हैं और उन्होंने फ्यूचर में 20 लाख की पेमेंट करनी है, तो इस केस में ये 10 लाख तो रिकवर कर लिए जाएंगे, जो बैलेंस 10 लाख है वो कहाँ से रिकवर किए जाएंगे? पार्टनर्स की पर्सनल प्रॉपर्टीज में से। सो, इसीलिए इसको कहा जाता है कि इसमें अनलिमिटेड लायबिलिटी है। जब तक फुल फ्लेज पेमेंट नहीं हो जाती तब तक पार्टनर्स को लायबल माना जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है रजिस्ट्रेशन ऑफ अ फर्म। क्या Partnership में फर्म की रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है? नहीं, कंपलसरी नहीं है। जैसे कंपनी में आपको रजिस्ट्रेशन करवानी होती है अंडर कंपनीज एक्ट 2013, लेकिन Partnership में आपको अपनी फर्म की रजिस्ट्रेशन करवाना कंपलसरी नहीं है। हालांकि आप एग्रीमेंट बना सकते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, Partnership डीड। सो, किसी भी एक्ट के अंडर रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं है, लेकिन आप एग्रीमेंट बना सकते हो फ्यूचर डिस्प्यूट्स को देखते हुए। एट्थ हमारे पास है नॉन ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ इंटरेस्ट। इसमें हमें कह रहे हैं कि अगर तीन पार्टनर्स हैं, सपोज उसमें से जो सी पार्टनर है वो अब बिजनेस में इंटरेस्टेड नहीं है, वो अब बिजनेस में से निकलना चाहता है, तो क्या ये अपना शेयर किसी थर्ड पर्सन को सेल करके जा सकता है? तो ऐसा तभी पॉसिबल है अगर सभी पार्टनर्स एग्री करते हैं। अगर सिर्फ अकेला सी चाहता है अपना शेयर सेल करना तो ये पॉसिबल नहीं होगा। सबकी रजामंदी, सबकी कॉन्सेंट ज़रूरी है। सो, जब तक सभी एग्री नहीं करते तब तक कोई भी पार्टनर अपना शेयर ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। सो, इसीलिए ये करेक्टर है नॉन ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ इंटरेस्ट। आप तब तक इंटरेस्ट ट्रांसफ़र नहीं कर सकते जब तक सभी एग्री नहीं करते। नेक्स्ट हमारे पास है last, no separation of ownership and control. Accountancy में आपने पढ़ा होगा सेपरेट लीगल एंटिटी।
सेपरेट लीगल एंटिटी का मतलब होता है कि Accounting के बिहाफ पर आपको ये स्टडी करना होता है कि ओनर्स अलग हैं और बिजनेस अलग है, लेकिन बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको Partnership में ये स्टडी करना है कि ओनरशिप और कंट्रोल एक ही है, क्योंकि जो पार्टनर्स हैं उन्होंने डिसीजन लेना है। अगर वो डिसीजन लेते हैं और वो डिसीजन गलत हो जाता है तो उस डिसीजन के लिए फर्म लायबल नहीं हो सकती, क्योंकि डिसीजन किसने लिया था? पार्टनर्स ने। सो लायबल कौन होगा? पार्टनर्स। सो बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ये स्टडी करना है कि ओनरशिप और मैनेजमेंट में, ओनरशिप और कंट्रोल में कोई भी डिफरेंस नहीं है, क्योंकि डिसीजंस कौन लेता है? पार्टनर। फर्म तो डिसीजन नहीं ले सकती, सो इसलिए फर्म को लायबल नहीं ठहराया जा सकता। किसको लायबल माना जाएगा? कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? पार्टनर्स। सो ये थी हमारे पास आज की वीडियो। आई होप आपको अंडरस्टैंड आ गई होगी। प्लीज़ इसके नोट्स साथ के साथ प्रिपेयर करते जाइए ताकि फ्यूचर में जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करें तो कोई भी कंफ्यूजन ना हो। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, उनको भी रेफ़र कीजिए कि इस चैनल पर Partnership Accounting शुरू हो चुकी है, रेगुलर वीडियोज़ आएंगी, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स की स्मॉल वीडियोज़ हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट भी नहीं होगा और कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाए।